आपके पास भी इस तरीके की पुरानी स्वेटर है या उसका कलर फेड हो चुका है या उसका जो नेक है वो बहुत ढीला हो चुका है, ये स्वेटर का कहीं पे कट लग चुका है, इस तरीके की स्वेटर का मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही अच्छा रीयूज़ दोस्तों। तो इसका सबसे पहला रीयूज़ है कि आपको करना क्या है, इस तरीके से स्वेटर को बीच में कट कर लेना है और कट करने के बाद ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी और दो पार्ट में डिवाइड होने के बाद आप एक साइड इसके बटन लगा लीजिए, एक साइड आप इसका कांच बना दीजिए। तो ये एक बहुत ही अच्छा आपका श्रग बन के रेडी हो जाएगा अगर आपके पास इस टाइप की स्वेटर है तो आप कार्डिगन इसका बना सकते हो। तो पहला तो ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है दोस्तों कि आप इस तरीके की पुरानी स्वेटर का बना सकते हैं कुशन कवर। तो आपको सिंपली क्या करना है कि आपको लेना है कुशन कवर और कुशन कवर का जो भी साइज़ है उस मेजरमेंट के हिसाब से आप अपनी स्वेटर को यहाँ से कट कर लीजिए। तो ये देखिए मैंने स्वेटर कट कर ली है। कुशन का साइज़ बड़ा छोटा किसी भी टाइप का है, एक कुशन कवर एक बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाता है। तो इस तरीके से मैंने स्वेटर को कट करा और कट करने के बाद ये नीचे का पोर्शन अलग हो चुका है और ऊपर से भी मैं इसको कट कर लूँगी जहाँ पे से इसका नेक पीस है। अब इसके नेक पार्ट को भी हम अलग कर लेंगे। तो जो ये बीच का पार्ट बना है दोस्तों, इसका हम बनाएंगे कुशन कवर। हम क्या करते हैं, जो पुराने स्वेटर्स होती हैं उसको ज़्यादातर हम फेंक देते हैं क्योंकि वो किचन में डस्टिंग के काम भी नहीं आती। तो ये पीस हमारा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये साइज़ आपको थोड़ा सा छोटा लग रहा होगा बट ये ओके है क्योंकि जो ये स्वेटर है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेचेबल है। तो इसको भी हम यहाँ से कट कर लेंगे कि जिससे हमें कुशन कवर बनाने में और ज़्यादा आसानी हो। तो ये इस तरीके का लॉन्ग सा एक कपड़ा हो चुका है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, इसको इस तरीके से उल्टा आप फैला लीजिए। उल्टा फैलाने के बाद आपको इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर का पार्ट चार से पाँच सेंटीमीटर का इस तरीके का फोल्ड करना है और आपको दोनों कोनों से सिलाई लगानी है। तो जब हम इसके दोनों कोनों से सिलाई लगा लेंगे दोस्तों, तो ये हमारा बहुत ही अच्छा कुशन कवर बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। बस ये इस तरीके से हमने इसे सिलाई लगाई है। अब हम इसके पार्ट को सीधा कर लेंगे और जो भी आपका कुशन कवर है उसके अंदर आप इसे अच्छे से फिल कर लीजिए। तो इस टाइम पे विंटर सीज़न में हमें गरम गरम कुशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और इस तरीके की पुरानी स्वेटर से आप अच्छे खासे कुशन कवर बना सकते हैं, मल्टी कलर के बना सकते हैं। जो जो आप पे पुरानी स्वेटर है सिंपल आप उसको कट करिए और कुशन कवर बनके बिल्कुल रेडी हो जाएगा बिना किसी मेहनत के। तो देखिए ये हमारा कुशन कवर बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इसका दूसरा रीयूज़ है दोस्तों कि ये देखिए स्लीव्स हैं। इस स्लीव्स को आपको क्या करना है, इसको आपको ऊपर से कट कर लेना है। सिर्फ आपको स्लीव्स ही स्लीव्स रखनी है इसकी और स्लीव्स को आप पूरा खोल लीजिए। तो इस तरीके से जब हम इस स्लीव्स को खोल लेंगे, अब आपको क्या करना है, इनको पूरी तरीके से खोल लेना है। मतलब जो इसमें स्लीव्स में सिलाई लगी है उसको भी आप खोल लें अच्छे से, इसे कट कर लें। और जब आप इन दोनों को कट कर लोगे इन स्लीव्स को, तो इसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, जो ये स्लीव्स के ऊपर के कोने हैं इन दोनों कोनों को आपको क्या करना है, अच्छे से जोड़ लेना है। तो जब आप इसमें सिलाई लगा तो ये आपका बहुत ही अच्छा मफलर बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है आपके बच्चों के लिए, क्योंकि हमारे लिए तो काफ़ी छोटा हो जाएगा। हाँ, आप सिर्फ नेक नेक के लिए चाह रहे हो तो ये बहुत सही है, बट बच्चों के लिए परफेक्ट साइज़ है, तो मैंने ये अपने बच्चों के लिए बनाया है। अब मैं आपको इसका तीसरा रीयूज़ बता रही हूँ, जो ये नीचे का पार्ट बचा हुआ था दोस्तों, इससे हम बनाएंगे कैप। तो ये मेरे बच्चों की कैप है, आप इसमें बड़ों की कैप भी बना सकते हैं। कैप इस कपड़े की बहुत ही सुंदर लगती है, तो इस तरीके से आप कैप को उल्टा कर लीजिए, इससे आपको मेज़रमेंट का पता चल जाएगा। तो बस आपको इसे थोड़ा सा एक से दो इंच आपको बाहर काटना है और वही शेप वही गोलाई में आपको काटना है इस तरीके से। और आप जब इसे इस तरीके से काटेंगे ना दोस्तों, तो यकीन मानिए आपकी बहुत सुंदर कैप बन के रेडी हो चुकी है। तो बस अब मैंने इसमें तीनों साइड से सिलाई लगा ली है और ये कैप बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो ये जो कैप है दोस्तों वो बहुत ही सुंदर लग रही थी, एकदम मार्केट जैसे ये कैप लग रही थी। तो अब इसका नेक्स्ट यूज़ मैं आपके साथ शेयर करूं, इसके आप बहुत ही अच्छे सॉक्स बना सकते हो। तो बस आपको क्या करना है, जो आपका सॉक्स का साइज़ है, मतलब जो भी आपका सॉक्स है उस तरीके से सॉक्स ले लीजिए और डबल लेयर में आपको कपड़े को कर लेना है। और बस आपको ये देखिए सॉक्स रखा मैंने, और आगे से जिस शेप में सॉक्स कटा है उसी शेप में आपको इसको काट लेना है। थोड़ा सा बाहर आप काटेंगे एक से दो इंच के करीबन, इस तरीके से मैंने काट लिया है, ये देखिए। और इसी तरीके से हम दूसरा वाला पेयर भी कट कर लेंगे। सेम रखना है आपको, डबल कपड़ा रखना है। और इसी तरीके से मैं इसको भी कट कर लूँगी। बहुत ही कमाल के सॉक्स बनते हैं दोस्तों, इससे अब यकीन मानिए, मतलब एक तो वो गर्म रहते हैं, मार्केट वाले सॉक्स इतने गर्म नहीं होते हैं। तो इसी शेप में मैंने इसे कट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, इसको उल्टी साइड, सीधा नहीं उल्टी साइड जो होती है वो बाहर होनी चाहिए और सीधी साइड अंदर होनी चाहिए। और इसी शेप में आपको इसकी सिलाई लगा लेनी है। बस जब आप इसको सिलाई लगाएं तो शेप का ध्यान रखें, वही शेप आपको अंदर से घुमानी है इस तरीके से कि ये बिल्कुल भी मतलब सॉक्स की तरह बाहर निकल के आए। ये देखिए आगे से आपको जैसे अंगूठे का शेप होता है ना, वही शेप आपको डालनी है इसमें। और आगे से आपको हल्का सा कट कर लेना है जहाँ पे से अंगूठे की शेप होती है। तो ये देखिए कितने अच्छे सॉक्स बन के बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। ये देखिए एक पेयर का मेरा सॉक्स बन के तैयार हो चुका है। अब मैं इसे अपने पाँव में पहन के आपको दिखाती हूँ कि ये परफेक्टली मेरे पाँव में आया है कि नहीं आया है। ये देखिए कितने अच्छे से मेरे पाँव में आ रहा है। तो दोनों सॉक्स मैंने पहन लिए और अभी भी मैंने ये सॉक्स पहन के रखे हुए हैं। तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो अपने पुरानी स्वेटर्स को।
अब मैं आपको बता रही हूँ दोस्तों दूसरा तरीका कि आपको इसे किस तरीके से और रीयूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बता रही हूँ, ये अपना हाथ मैंने रखा है, मैं अपने नाप का यहाँ पे ग्लव्स बना रही हूँ। अपना नाप से सेंस मैं अपने बच्चों के नाप का बना रही हूँ तो मेरा नाप अगर मैं लूँगी, मेज़रमेंट लूँगी तो वो मेरे बच्चों पे आसानी से फिट आ जाएगा। अगर आप अपना बना रही हैं तो अपना जो भी ग्लव्स आपके पास है वो रख लीजिए और उसको इस तरीके से शेप में आप कट कर लीजिए। तो यहाँ पे आप अपने बच्चों के ग्लव्स का शेप भी ले सकते हैं। थोड़ा सा आपको जैसे एक से दो इंची बाहर काटना है क्योंकि उस पर सिलाई भी लगानी होती है। तो इस तरीके से मैंने इसे गोलाई में कट कर लिया है और बस आपको इसी शेप में आपको सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इस शेप में सिलाई लगा ली है। अब मैं इसको सीधा कर लेती हूँ। यहाँ पे मैंने एक ही ग्लव्स आपको बना के दिखाया है। आप इसमें दो पेयर बना सकते हैं, बच्चों के लिए बना सकते हैं। इसके बाद मैंने अपने बच्चों के लिए सॉक्स भी बनाए हैं, वो मैंने आपको नहीं दिखाया क्योंकि सिंपल वही तरीका है। तो देखिए ये ग्लव्स बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है और मैंने इसे अपनी डॉटर के हाथ में पहनाया, बट वो पहनने को बिल्कुल भी तैयार नहीं होती है। तो ये देखिए, तो मुझे लगता है आज का ये वीडियो आपको मेरा ज़रूर पसंद आया होगा। तो पसंद आएगा तो करना क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि इनमें से आपको कौन सी वाले टिप्स सबसे ज़्यादा पसंद आई। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले बाय, टेक केयर।